Everyone good morning and welcome back to my new video. तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये आज का ही है, यानी कि दिन है शुक्रवार का, सुबह का वक्त है और बस अभी चाय पी थी मैंने सुबह की और उसके बाद मैं यहाँ पर लग गई हूँ अपने रूम की क्लीनिंग करने के लिए। तो सुबह का जो नाश्ता है वो बन चुका है, मतलब बच्चों को तो मैंने सुबह आलू के पराठे बना के जो है दिए थे टिफ़िन में और हस्बैंड के लिए जो है मैं बना चुकी हूँ बैंगन का भरता। और अभी मुझे एक चीज़ और बनानी है जो वो नाश्ता करके जाएंगे, वो होता है पोहा। तो वो अभी टाइम था उसमें, क्योंकि ना वो मैं लास्ट में बनाती हूँ जब वो पूजा कर लेते हैं उस टाइम पे। तो इस बीच जो है मैं अपने ये जो छोटे मोटे से मेरे काम होते हैं ये मैं निपटा लेती हूँ। तो ये वाला जो रूम है इसी का ही मुझे थोड़ा सा काम ज़्यादा रहता है क्योंकि हम लोग इसी में ही रहते हैं। और किसी ने मुझे बोला था कि दीदी ये जो बेडशीट है ना आप इसको लंबाई में बिछाइए, तो देखिए मैंने जो है लंबाई में बिछाई तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी। तो मेरे साथ ऐसे होता है ना, मैं कभी-कभी टेढ़ी मेढ़ी बेडशीट बिछा देती हूँ, फिर आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ ना, फिर उसको मैं सही कर लेती हूँ। और ये वाली बेडशीट ना मुझे बहुत अच्छी लगती है, बहुत ही बढ़िया बेडशीट है। अभी इसको ठीक करने की ज़रूरत भी फील नहीं हो रही थी, मतलब एक बार इसको लगा दो ना ये टस से मस नहीं होती, बिल्कुल जो है टिकी रहती है अपनी जगह पे। और ये बेडशीट ना मैंने कभी चांदनी चौक से ली थी और बहुत अच्छी निकली वाकई। एक ये बेडशीट और एक ऐसे ही ब्राउन कलर की बेडशीट है मेरे पास, वो भी बहुत अच्छी निकली और बहुत रीज़नेबल प्राइस में जो है ना मुझे मिली थी। तो इसीलिए काफ़ी टाइम तो हो गया है इसको, लेकिन मुझे ना इसको बिल्कुल भी फेंकने का मन नहीं करता है। तो तो यहाँ पर देखिए रूम ठीक ठाक कर लिया है, सारी चीज़ों को उनकी जगह पे अरेंज कर लिया है।
तो भाई आज मैं क्लीनिंग करने वाली हूँ अगारो के इस regal plus vacuum cleaner के साथ। अभी क्या है ना कि ये vacuum cleaner बहुत ज़्यादा यूजफुल है। वो क्यों है मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि vacuum cleaner बहुत ज़्यादा पोर्टेबल है, आप इसको इजीली कहीं भी रख सकते हो। इसके साथ जो अटैचमेंट मिलते हैं वो कुछ इस तरीके के मिलते हैं। एक ये ब्रश इस तरीके का अटैचमेंट इसके साथ मिलता है और इसके साथ साथ ही मैं आपको दिखाती हूँ कि ये वाले अटैचमेंट भी मिलते हैं। इन सब के जो है ना अलग-अलग यूज़ है। इसके साथ एक ये अटैचमेंट मिलता है, इसका भी अपना एक अलग यूज़ है। इसके साथ मिलती है हमें ये एक स्टिक जिसको कि हम यहाँ पर लगाएंगे। तो इससे क्या होता है ना कि ये जो vacuum cleaner है इसका साइज बढ़ गया। अब
तो सबसे पहले जो अटैचमेंट मैं यूज़ कर रही हूँ इससे हम लोग करेंगे फ़र्श की वैक्यूम क्लीनिंग। और फ़र्श पे जितना भी कूड़ा करकट और जैसे बाल गिरे रहते हैं तो वो सारा जो इससे बहुत इजीली वैक्यूम हो जाएगा। बहुत ज़्यादा पावरफुल vacuum cleaner है ये और कुछ ही सेकंड में जो है सारी डस्ट जो है ना ये अपने अंदर समेट लेता है। और अगला अटैचमेंट जो मैं यूज़ कर रही हूँ इससे हम क्या करेंगे ना कॉर्नर की वैक्यूमिंग करेंगे। और ये देखिए दो अटैचमेंट है तो इससे आप बेड के नीचे भी वैक्यूम कर सकते हैं।
फ़िलहाल देखिए जो मेरे विंडोज़ थे, इसके कॉर्नर में कितनी ज़्यादा धूल हो रही थी और इससे बहुत इजी हो गया है वैक्यूमिंग करना। सारी की सारी डस्ट जो है ना, कुछ सेकंड में ही क्लीन हो गई। आप देख सकते हैं रिज़ल्ट जो है ना, वो आपके सामने है। अगला जो अटैचमेंट मैं लगा रही हूँ, ये ब्रश वाला है और इससे आप कारपेट की जो है वैक्यूम क्लीनिंग कर सकते हैं, जो भी मैट होते हैं, कारपेट होते हैं। तो यहाँ पर जो है ना मैं आपको कारपेट की vacuum क्लीनिंग करके दिखा रही हूँ और अभी ओपन करके दिखाऊँगी आपको कि कि आपको देखने में ना ये कारपेट साफ़ लग रहा होगा, लेकिन जब मैंने इसको ओपन किया ना vacuum cleaner को तो इसमें बहुत सारी जो है ना वो डस्ट जमा थी। तो यहाँ पर देखिए इसको इस तरीके से ओपन करेंगे और आप यहाँ पर डस्ट देख सकते हैं। प्रोडक्ट का लिंक मैंने दे दिया है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप चाहें तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो है मैं बनाऊँगी पोहा। तो मैंने आयरन की कढ़ाई ले ली है, इसमें थोड़े से राई के दाने डाले हैं, कड़ी पत्ता और प्याज का मैं तड़का लगाऊँगी। अच्छे से इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और यहीं पर जो है मैं इसमें ऐड करूँगी मटर और साथ में कॉर्न। तो ना ये जो कॉर्न वाला पोहा है ना, ये शिल्पी ने मुझे बोला था, शिल्पी मेरी बहन, कि दीदी एक दिन ना ये जो कॉर्न होते हैं ना, ये डाल के बनाना बहुत अच्छा बनता है। तो मैं ना रिस्क नहीं ले रही थी, अभी एक दिन मैंने बनाया और वाकई बहुत टेस्टी लगा। तो फिर मेरे पास कॉर्न तो हमेशा ही फ्रिज में रखे रहते हैं, तो मैंने थोड़े से कॉर्न डाल दिए, थोड़े से मटर और एक आलू सुबह ही बॉईल किया था तो बचा हुआ था, तो वो भी इसी में ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया है, हल्का सा नमक भी ऐड कर दिया था मैंने। उसके बाद जो है जब सारी चीज़ें अच्छे से पक गई, वैसे ये कॉर्न तो ऑलरेडी पके हुए होते हैं, फ्रोज़न होते हैं ना, तो हल्का सा ही दो तीन मिनट तक भून के ये जो है अच्छे सॉफ्ट हो जाते हैं। और बस पोहा डालने के बाद मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी जो लाल मिर्ची होती है वो ऐड कर दी थी और इस बीच मैंने इसमें दो हरी मिर्ची भी कट कर दी थी। तो यहाँ पर देखिए पोहा बनके हो गया है रेडी। तो अगर आप लोगों ने कभी कॉर्न वाला पोहा नहीं खाया है ना तो ट्राई करना। अब यहाँ पर देखिए ये निकल गए हैं ऑफिस के लिए और बस इनके निकलने के बाद जो है मेरे काम शुरू होते हैं। तो अभी जो है मैं झाड़ू नहीं लगाऊँगी, क्योंकि कहते हैं ना कि जब कोई घर से बाहर जाता है ना तो झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। और पहले मेरी इतनी ज़्यादा बुरी आदत थी ना कि जैसे ही कोई घर से बाहर निकलता था मैं तुरंत से सफाई करना शुरू कर देती थी। क्योंकि ना तब तक मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन ना फिर मुझे आप लोगों के ही कमेंट्स आए थे उस टाइम पे कि दीदी आप तुरंत से सफाई मत किया करो जब कोई जाता है। तो तब से जो है ना मैं नहीं करती हूँ। जैसे ये भी निकलते हैं ना तो इनके जाने के आधा घंटे बाद जो है ना झाड़ू पोछे का जो काम है मेरा वो मैं शुरू करती हूँ। तो अभी उससे पहले जैसे टाइम था ना मेरे पास तो उस टाइम पे ना मैं अपनी ये जो किचन है ना, इसको क्लीन करूँगी। तो फिर जो है मेरा ये किचन वाला जो काम है ना, ये निपट जाएगा। फिर मेरे पास सिर्फ मेरा जो क्लीनिंग का झाड़ू और पोछे का काम रहता है ना, वही बचेगा। और बस यहाँ देखिए फटाफट से मैंने अपना काउंटर टॉप जो है क्लीन कर लिया है। नाश्ता मैंने पहले ही बना के जो है रख लिया था कि मैं आराम से नाश्ता कर लूँगी। थोड़ा सा पोहा बचा था तो उसको भी जो है मैंने अलग से जो है निकाल के रख लिया है। और बस अभी ये जो गैस के स्टैंड है ना, इनको मैं सबको धोने के लिए रख दूँगी। तो मोस्टली ना ये स्टैंड जो होते हैं मैं सुबह के टाइम पे ही धोती हूँ। कोई मुझसे पूछ रहा था कि दीदी आप गैस साफ़ करने के लिए कौन सा कपड़ा यूज़ करते हो, तो ये सारे ही ना माइक्रो फाइबर जो क्लोथ्स होते हैं ना वो होते हैं। तो ये ना पानी वानी ना बहुत अच्छे से सोख लेते हैं और इनसे ना बहुत अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है। ये जो ऑरेंज कलर का कपड़ा आप देख रहे हैं ना, ये मैंने तो ब्लिंकिट से ऑर्डर किया था, लेकिन जैसे ना आपने देखा होगा आप कभी कहीं जा रहे हो, जैसे ट्रैवल कर रहे हो, तो वो गाड़ियाँ जब <laughs> रेड लाइट पे रुकती हैं ना, तो वहाँ पर ना बहुत सारे ऐसे कपड़े बेचने वाले आते हैं, वो सस्ता दे देते हैं। तो कभी मतलब आपको चाहिए तो आप वहाँ से ले सकते हो, अगर कभी मतलब ऐसा मौका मिले तो छोड़ना मत। ब्लिंकिट से तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली मुझे मिले थे। अब यहाँ पर आज बहुत सारे बर्तन हो गए थे, क्योंकि आ, मैंने तीन चार चीज़ें बनाई थी तो उस हिसाब से बर्तन तो होने ही थे। तो बस जल्दी से जो है मैंने ये बर्तन भी धो लिए। किचन का काम एक बार हो गया तो फिर ऐसा लगता है कि चलो मेरा फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट काम जो है ना सुबह का वो निपट गया है। और इतने सारे बर्तन थे ना कि टोकरी में ना फिट भी नहीं आ रहे थे। तो खैर जैसे तैसे मैंने इसको जो है फिट कर लिया। उसके बाद बारी आती है सिंक को क्लीन करने की। तो ये जो सिंक है ना, इसको मैं दो बार क्लीन करती हूँ। एक बार उस टाइम पे करती हूँ जिस टाइम पे सारे बर्तन मैं ऊपर रखती हूँ, और फिर जब सिंक क्लीन कर लेती हूँ फिर जो है ना बर्तनों को मांज के मैं सिंक में रखती हूँ। और दूसरी बार का सिंक तब क्लीन होता है जबकि सारे बर्तन जो है धुल जाते हैं। और इसी बीच जो है ना मैं अपने नल की और जो सिंक के पीछे मतलब नल के पीछे सॉरी जो टाइल्स लगी है ना वहाँ की क्लीनिंग भी मैं कर लेती हूँ साथ के साथ। और ये वाइपर मैं ख़रीद के लेकर आई थी डी मार्ट से, तो काफ़ी अच्छा वाइपर है ये। मेरे ख्याल गाला का वाइपर था शायद, मैंने आपको बताया भी था। स्टार्टिंग के दिन में तो मुझे अच्छा नहीं लगा, लेकिन जैसे जैसे मैं इससे काम करने लगी हूँ ना तो फिर ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैंने इससे टाइल्स क्लीन करी थी ना, ये जो नल के पीछे वाली टाइल होती है एकदम चमक गई थी। और बस फिर मैंने फटाफट से झाड़ू लगाई, क्योंकि ये सारा काम करने में आधा घंटा हो ही गया था। और झाड़ू लगाने के बाद मैं जल्दी से लगा लूँगी पोछा, और यहाँ पर जो है मेरे सुबह वाले जो काम है वो निपट जाएँगे। बस पोछा लगाया, फिर मैं जाऊँगी सीधा नहाने के लिए। अच्छा, रूटीन का जो है ना मैं चेंज करती रहती हूँ, हमेशा एक जैसे रूटीन से काम नहीं होता है। कभी जब मौका लगता है तो सुबह सुबह ना मैं नहा भी जाती हूँ। और हाँ, काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि नहा के जो है आप किचन में जाया करो, तो देखिए पता है क्या होता है, कि सिर्फ ये सफाई करना ही काम नहीं होता, वॉशरूम वगैरह भी क्लीन करने होते हैं और वॉशरूम क्लीन करने का तभी फ़ायदा होता है जब सारे लोग यूज़ कर चुके हो। तो मेरा क्या होता है ना कि लास्ट में इसीलिए मैं नहाती हूँ, फिर मेरे वॉशरूम वगैरह मैं अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। दो वॉशरूम में उन्हें क्लीन करना होता है तो इस वजह से। तो यहाँ देखिए अभी जो है ना मैं नहा धो के आ चुकी हूँ। आज मैंने मैंने हेयर वॉश किए थे क्योंकि दो दिन पहले मैंने अच्छे से ऑयलिंग की थी अपने बालों में। और थोड़ा सा स्किन केयर करूँगी, मैंने थोड़ा सा सनस्क्रीन लगाया है। सनस्क्रीन तो मैं कभी भी नहीं भूलती हूँ और आजकल मैं थोड़ी सी बीबी क्रीम लगा लेती हूँ तो स्किन का जो टेक्सचर है वो अच्छा हो जाता है। और बालों में सीरम लगाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि क्यों मैंने स्मूथनिंग कराई है है ना, तो स्मूथनिंग के लिए जो है ना आपको उतनी केयर भी करनी पड़ती है। तो सीरम तो हर वॉश के बाद अप्लाई होता है, मतलब शैम्पू, हेयर मास्क और सीरम, ये तीनों चीज़ें तो अप्लाई करने पड़ते हैं।
हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो जी दोपहर का हो चुका है वक्त, मैं हो गई हूँ रेडी क्योंकि मैं अभी जा रही हूँ बच्चों को लाने के लिए। बच्चों का जो है स्कूल से आने का टाइम हो गया है और आज उनका लास्ट एग्ज़ाम था ना, तो दोनों बहुत खुश होके गए हुए थे और उनसे ज़्यादा खुशी तो मुझे हो रही थी कि चलो फाइनली जो है बच्चों के exam अच्छे से निपट गए हैं। और आज मुझे बहुत सारी तैयारियां करनी है, मुझे packing करनी है और हम लोग जो है ना कहीं जा रहे हैं। वैसे तो मुझे पता है आप लोग गेस कर ही लोगे कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, बट फिर भी चलो कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं। तो अभी पहले मैं बच्चों को जो है लेकर आती हूँ, उसके बाद थोड़ा बहुत लंच की तैयारी करूँगी और फिर जो है आराम से मुझे packing करनी है। हम लोग जहाँ भी जा रहे हैं ना पूरा वन वीक के लिए जा रहे हैं। बच्चों की स्कूल से जो है मैंने छुट्टी ले ली है, तो थोड़े दिन की जो है छुट्टी ली है, तीन चार दिन की, क्योंकि अब फाइनली वो टाइम आ गया था जब थोड़ा सा ना कहते हैं ना दिमाग को शांति की ज़रूरत थी, तो इसलिए हमने सोचा कि चलो यार अब चलते हैं थोड़े दिन के लिए, थोड़ा दिन इंजॉय करके आएंगे, थोड़ा सा जो है शांति में रह के आएंगे। तो चलिए चलते हैं, पहले बच्चों को लेकर आ जाती हूँ वरना जो है ना लेट हो जाएगा और उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ। तो दोनों बच्चे आ गए हैं स्कूल से और फाइनली आज exam ख़त्म हो गए। कैसा रहा वैसे आज का पेपर?
बहुत मस्त। बेस्ट।
अच्छा रहा? अब कितनी खुशी हो रही है exam के बाद की?
बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा?
बहुत ज़्यादा। क्योंकि अब वो टेंशन नहीं रहेगी ना कि अरे यार अब तो पढ़ना ही पड़ेगा दिन भर।
हाँ वैसे तो बहुत पढ़ाई की है ना? बिल्कुल।
मैंने फिर भी की थी।
हाँ वेदांश ने तो कुछ ज़्यादा ही की है।
हाँ मम्मी।
अपनी जितनी भी चीज़ें निकाल रहे हो ना ये सारी जगह पे रखो, I card, अपनी बेल्ट और ये कपड़े जो हैं ये धोने के लिए रखो और इसी वक्त अपना टिफ़िन भी निकाल दो क्योंकि फिर तुम लोग भूल जाओगे।
क्यों?
ठीक है, अभी निकाल दो टिफ़िन। चलो।
उसके बाद फिर मैंने जो है लंच बनाया, लंच वगैरह कराया बच्चों को। और अब मैं अपना जो मेन काम है ना, मेरा एक तो कपड़े फ़ोल्ड करने का काम है और उसके बाद मेरा packing का काम है, वो मैं निपटाऊंगी। तो इतने सारे कपड़े हैं ना, मेरे कपड़े कभी ख़त्म नहीं होते, मुझे पता नहीं क्या है, ये कपड़े ख़त्म ही नहीं होते। मैं रोज़ मशीन लगाती हूँ, आपने देखा होगा, बट ये फिर भी ना कहीं ना कहीं से आ जाते हैं।
तो ये किचन के कपड़े जो हैं ये मैंने वॉश किए थे। और हाँ, कोई पूछ रहा था कि आप किचन के कपड़े कपड़ों के साथ ही वॉश करते हो, तो जी नहीं, किचन के कपड़े तो मेरे बिल्कुल अलग वॉश होते हैं। ये तो कपड़ों के साथ वॉश करने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। और बहुत बार तो किचन के कपड़े तो मैं किचन में ही क्लीन कर लेती हूँ। तो यहाँ देखिए जो है ना मैंने फटाफट से पहले ये कपड़े हैं ना ये फ़ोल्ड किए, अपना जो बैग है उसको निकाल के रख लिया है। और अब धीरे धीरे जो है मैं packing भी कर रही थी और कपड़े फ़ोल्ड करके रख रही थी, क्योंकि जब मैं कहीं जाती हूँ तो मुझे packing करते समय बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है। मैं मतलब मैं ये सोचती हूँ कि बस कोई भी चीज़ जो है ना वो छूटनी नहीं चाहिए। आप कपड़े एक्स्ट्रा ले जा लो लेकिन कम नहीं पड़ने चाहिए कहीं के लिए भी। तो बस यहाँ पर देखिए मैं बच्चों की हेल्प से packing कर रही थी। बच्चों की क्या वेदांश तो करवाता नहीं है, वंशिका ही मेरे साथ काम करवाती है मोस्टली। वेदांश तो छोटे छोटे से काम करता है बस। तो बस यहाँ पर देखिए जो जो भी मुझे थोड़े बहुत कपड़े पैक करने थे वो फ़िलहाल मैंने कर लिए हैं, बाकी के कपड़े मेरे नाइट तक ही पैक होंगे।
हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। तो जी सुबह से शाम कब हो गई पता ही नहीं चला। शाम के बज रहे हैं ठीक चार। मैं लगी थी यहाँ पर अपनी packing में, तो थोड़ी सी packing हो चुकी है ये और थोड़ी सी रह गई है, तो वहाँ पर कपड़े रखे हैं उनमें ना अभी मुझे प्रेस करनी है। उसके बाद जो है मैं उनको भी रखूँगी। उसके बाद मुझे किचन में जाना है, थोड़ा सामान पैक करना है, बहुत सारे काम है। मतलब मैं सोची थी आज टाइम से निपटा लूँगी, लेकिन कामों की लिस्ट इतनी लंबी थी कि ये काम करते करते शाम ही हो गई। और अभी थोड़ी बहुत देर में वेदांश के पापा आ जाएंगे, फिर इसको शूज़ दिलवाने हैं, तो इसको लेके जाना है, शूज़ लेके आने हैं, बहुत सारे काम है। तो चलिए फ़िलहाल के लिए जो है इस वाले वीडियो को मैं आज यहीं पर एंड करती हूँ। और कहाँ जा रहे हैं हम लोग, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वैसे तो इसके अगले वीडियो में आपको पता चल ही जाएगा, लेकिन मैं फिर भी जो है आप लोगों से जानना चाहती हूँ, क्या लगता है आपको कि हम लोग कहाँ जा रहे होंगे। तो चलिए इसी के साथ जो है इस वाले वीडियो का मैं करती हूँ एंड। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।